गाइज, अगर आपके फेस पे भी पिंपल आ चुका है और अगर आप उसको गायब करना चाहते हैं तो बस रात को सोने से पहले मेरी बताई हुई रेमेडी लगा लीजिए। आपका रातों रात पिंपल गायब हो जाएगा, पिंपल का दाग भी चला जाएगा। इनफैक्ट पिंपल ही नहीं, अगर आपके फेस पे छोटे छोटे गर्मी के कारण या मौसम बदलने के कारण दाने हो गए हैं लाल, तो वो भी बिल्कुल खत्म हो जाएंगे। अगर आपके बैक पे इस तरह के छोटे लाल दाने हैं तो वो भी खत्म हो जाएंगे। अगर आप वैक्सिंग कराती हैं उसके बाद आपके जो दाने निकल आते हैं बॉडी पर, वो प्रॉब्लम भी खत्म हो जाएगी। या अगर आपने फेस पे कोई वैक्स यूज करा है और उसके बाद आपके फेस पे बहुत ज्यादा दाने उभर उभर कर आते हैं तो वो प्रॉब्लम भी इससे सॉल्व हो जाएगी। मतलब आप खुद नहीं पहचान पाएंगे, आपकी फेस की रंगत भी इतनी चेंज हो जाएगी और दाना बिल्कुल गायब हो जाएगा। तो देरी किस बात की, इसके लिए आपको वेट भी नहीं करना, सिर्फ रात को सोने से पहले लगाना है और सुबह तक आप उसका रिजल्ट खुद देख पाएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो अगर आपको इतना ही इंटरेस्टिंग और इतना ही आपके लिए इफेक्टिव लग रहा है तो बस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करते टाइम ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें ताकि जब भी मैं आपके लिए कुछ नया वीडियो लेकर आऊँ तो आप उसे देख सकें और अपनी जिंदगी को और बेहतर बना सकें। बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। देखिए, पिंपल को सबसे हटाने का सबसे पहला उपाय है बर्फ यानी आइस क्यूब। आपको क्या करना है, एक आइस क्यूब कपड़े में लेकर अगर आप डायरेक्ट पिंपल पे लगा पाए तो बहुत अच्छी बात है। अगर आप पिंपल पे डायरेक्ट बर्फ को नहीं लगा पा रहे हैं तो एक पतले से मलमल के कपड़े में, आप बहुत ही पतले कपड़े में उसको लें और अपने फेस पर कुछ देर के लिए लगाएं, फिर हटाएं, फिर लगाएं, फिर हटाएं। ऐसा अगर आप दिन में तीन से चार बार करते हैं और रात को स्पेशली सोने से पहले अपने फेस को अच्छे से साफ करने के बाद अगर आइस क्यूब इस तरीके से रब करते हैं अपने पिंपल वाले एरिया पे, तो आप नोटिस करेंगे कि सुबह तक आपका पिंपल बिल्कुल ड्राई आउट हो जाएगा, उसका दाग भी नहीं रहेगा और आपका फेस एकदम से क्लीन हो जाएगा। इसके साथ एक और इम्पॉर्टेंट टिप देती हूँ, अगर आप पच्चीस साल की हो चुकी हैं तो डेली अपने फेस पे आइस क्यूब रब करना स्टार्ट कर दें। इसका क्या फायदा होगा वो भी सुन लीजिए। इससे आपकी एजिंग स्लो डाउन हो जाएगी, आपके फेस पे रिंकल्स नहीं आएंगे, फाइन लाइंस नहीं आएगी, अंडर आइज की प्रॉब्लम, डार्कनेस की प्रॉब्लम बिल्कुल खत्म हो जाएगी। ये अपनी तरफ से मैंने एक्स्ट्रा टिप दी आपको, जो जरूर फॉलो करना। अब बढ़ते हैं टिप नंबर टू की तरफ। टिप नंबर टू है कि हमें दिन में बहुत सारा पानी पीना है। पानी जो है हमारी बॉडी को अंदर से क्लेंस करता है, तो जो हमारी बॉडी अगर अंदर से क्लेंस रहेगी, साफ रहेगी, उसमें गंदगी नहीं जमा होगी, तो वो गंदगी आपके फेस पर नहीं निकलेगी। क्योंकि जब हमारी बॉडी में बहुत ज़्यादा टॉक्सिन्स जमा हो जाते हैं, वेस्ट प्रोडक्ट हमारे मतलब बॉडी में जब जमा होने लगता है तो वो गंदगी के रूप में हमारे ऊपर जो है पिंपल के रूप में फूटता है। तो सबसे पहले अपने अपने शरीर को अंदर से साफ करना है, ठीक है। इसके साथ साथ अगर आपको पिंपल एक्ने की प्रॉब्लम है या वैसे भी अगर आप हेल्दी रहना चाहते हैं, स्किन को चाहते हैं कि आपकी स्किन एकदम क्रिस्टल क्लियर रहे, तो अपनी डाइट में से बहुत ज़्यादा नमक को, चीनी को, फ्राइड को, है ना, और जंक फूड को बिल्कुल टाटा बाय बाय कर दो। हफ्ते में एक दिन या महीने में एक दिन सिर्फ जंक फूड खाओ, अदरवाइज बिल्कुल अवॉइड कर दो। आपकी स्किन नेचुरली बहुत हेल्दी रहेगी। इसके साथ में आपने क्या करना है, करेले का सेवन जरूर करना है। करेले का तो आप जूस पी सकते हैं, क्योंकि कड़वा जो चीज़ होती है हमारे ब्लड को प्योरीफाई करता है और हमारी हेल्थ के लिए बहुत बेनिफिशियल होता है करेला। तो आपने करेले का जूस पीना है। जूस नहीं पॉसिबल तो आप उसकी सब्जी बनाकर खाना स्टार्ट करें, ठीक है।
थोड़ा सा कड़वा लगेगा, लेकिन अगर आपको अपनी स्किन को हेल्दी रखना है और अपने पैसे बचाने हैं ना लाइफ लॉन्ग, अगर आपको अपने फेस के लिए कुछ ना कुछ ट्रीटमेंट में पैसे नहीं बर्बाद करने तो करेला ज़रूर खाना स्टार्ट करें। अब बढ़ते हैं टिप नंबर थ्री की तरफ, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टिप है। अगर आपकी एक्नी प्रोन स्किन है, बहुत ज़्यादा एक्नी आपके निकलते ही रहते हैं, पिंपल्स आते ही रहते हैं, छोटे छोटे लाल दाने हो जाते हैं मौसम बदलने के साथ, तो ये सबका इलाज कर देगी। क्या करना है, आपने एक बर्तन लेना है, उसमें डालना है आपने दो ग्लास पानी। दो ग्लास पानी में आपने डालना है तीन से चार पत्तियां तुलसी की और कम से कम पंद्रह से बीस पत्तियां नीम की। इनको अच्छे से उबालना है। जब वो सूख सूख के एक गिलास रह जाए तब आपको गैस बंद कर देना है और छन्नी की मदद से उसको एक कांच के बाउल में छान लेना है। जब पानी ठंडा हो जाए तो इसमें फ्रेश एलोवेरा जेल का एक चम्मच ऐड करना है और इसको एक स्प्रे बॉटल में भर के रख देना है। आप इसको एक हफ्ते तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। इससे क्या होगा, जो भी आपके पिंपल एक्नी है, अगर आप उस पर ये डेली रात को सोने से पहले स्प्रे करेंगे तो आपके वो बिल्कुल खत्म हो जाएंगे। अगर आपके पास स्प्रे बॉटल नहीं तो खर्चा करने की बिल्कुल जरूरत नहीं, उस पानी में डिप करके कॉटन को भी अपने फेस पे, पूरे फेस पे अप्लाई कर सकते हैं। इससे आपकी सारी स्किन एलर्जी खत्म होगी, आपके पिंपल एक्ने खत्म होंगे, आपकी स्किन पे नेचुरली ग्लो आएगा। तो प्लीज इसको ट्राई करना। और गर्मियों में इस रेमेडी की आप आइस क्यूब जमा सकते हैं, थोड़ा सा पानी ऐड करके, और वो इसको डेली रब करें तो आपको डबल बेनिफिट मिलेगा। तो ऐसे ही कुछ बेहतरीन देखना चाहते हैं तो मेरे साथ जुड़े रहें। और आज का वीडियो डेडिकेटेड है स्पेशली जानवी जी को, जो मेरे प्यारे से सब्सक्राइबर हैं, जिन्होंने मुझे कमेंट किया था कि एक रात में पिंपल चला जाए, ऐसा कोई सोल्यूशन बताएं, तो डेफिनेटली मैं आपके लिए लेकर आई। अगर आप भी चाहते हैं कि मैं आपका नेम पर कोई आपका वीडियो बनाऊं आपकी प्रॉब्लम से रिलेटेड, तो कमेंट करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। Bye, take care and stay healthy. Love you all.